दोस्तों आप सभी का स्वागत है Aman Techs यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कैसे आप गूगल पे पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप गूगल पे की मदद से अपने किसी भी फ्रेंड को पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन मोबाइल रिचार्ज करना है तो गूगल पे की मदद से आप कर सकते हैं। अगर आपको डीटीएच इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर कोई भी पेमेंट करनी हो ऑनलाइन तो ऐसे में आप गूगल पे से कर सकते हैं। और गूगल पे पे अगर आपको अपने bank account का बैलेंस चेक करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल के साथ बताने वाले हैं। और उसी के साथ हम आपको बता दें कि गूगल पे एप्लीकेशन जो है वो यूपीआई के बेस पे ही काम करती है और यूपीआई के थ्रू ही यहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हैं। और गूगल पे जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर है। आप बिना कोई टेंशन के यहाँ पे गूगल पे एप्लीकेशन पे अपना अकाउंट बना सकते हैं और अपना bank account ऐड करने के बाद अगर आपको कोई भी पेमेंट करनी है ऑनलाइन तो वो आप गूगल पे की मदद से कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि कैसे आप गूगल पे पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो सबसे पहले आपको गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। सिंपल आप डिस्क्रिप्शन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे प्ले स्टोर से गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सिंपल आपको अपने मोबाइल में गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पे आपको इसका जो लोगो देखने को मिलेगा इस तरीके से देखने को मिलेगा और इसका नाम है जी पे। तो आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद जो है आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा और सबसे पहले आपको यहाँ पे लैंग्वेज एंड यहाँ पे कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे कंट्री जो भी है आपकी इंडिया, सिंगापुर, यूनाइटेड स्टेट्स, तो आपको यहाँ पे उसे सेलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पे इंडिया से हैं। Then उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, जिस भी मोबाइल नंबर पे आप अपना गूगल पे का अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, और उसी के साथ आपको वही मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है जो भी मोबाइल नंबर आपके bank account से लिंक्ड होगा। तो वो मोबाइल नंबर आप सिंपल यहाँ पे एंटर कर दीजिए। Then उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपके सामने यहाँ पे आपको चूज एन अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, जिससे कि आप यहाँ पे अपनी कोई भी ईमेल आईडी चूज कर सकते हैं जिस पर भी आप अपना गूगल अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं। तो ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपल आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद गूगल पे यहाँ पे ऑटोमेटिकली वेरीफाई कर लेगा आपका मोबाइल नंबर और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना होगा।
और या फिर गूगल पे ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन नंबर यहाँ पे वेरीफाई कर लेगा। Then उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा सिक्योर गूगल पे। तो यहाँ पे जो है आप अपना स्क्रीन लॉक लगा सकते हैं या फिर गूगल पिन लगा सकते हैं। तो जो भी आप यहाँ पे एंटर करना चाहते हो, स्क्रीन लॉक लगाना चाहते हो तो स्क्रीन लॉक लगा लीजिए, अदरवाइज गूगल पिन आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। सिंपल उसे सेलेक्ट करने के बाद जो भी आप यहाँ पे पिन रखना चाहते हैं वो पिन आप एंटर कर दीजिए। Then उसके बाद आपका अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा। आपको यहाँ पे स्टार्ट न्यू पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है तो आपका अकाउंट जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। सो यहाँ पे उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना bank account ऐड करना होगा। तो bank account ऐड करने के लिए सिंपल आपको यहाँ पे नीचे आना है और नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा व्यू अकाउंट बैलेंस का। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा सेलेक्ट अकाउंट। तो यहाँ पे जो है आपको अपना bank account ऐड करना होगा। जो भी मोबाइल नंबर आपने यहाँ पे एंटर किया होगा वो मोबाइल नंबर आपके bank account से लिंक्ड होना चाहिए, तो वही bank account भी आपको यहाँ पे ऐड करना है। सिंपल आपको ऐड bank account के ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then उसके बाद इंडिया में जितने भी बैंक्स हैं तो वो उनकी सारी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। सो जो भी आपका बैंक है उसे आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं या फिर आप जो है यहाँ पे देख लीजिए कि जो भी आपका बैंक है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। हमारा एस बी आई बैंक है तो हम उसे सेलेक्ट कर लेते हैं। Then उसके बाद जो भी आपसे परमिशंस मांगे जाएंगे आपको सिंपल उसे अलो कर देना है। Then उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपके मोबाइल में दो सिम्स हैं तो आपको उस सिम को सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपके bank account से लिंक्ड है। तो यहाँ पे जो है हम अपनी फर्स्ट वाली सिम को सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हमारी फर्स्ट वाली सिम जो है वो हमारे bank account से लिंक्ड है। तो यहाँ पे मैं आपको उसी के साथ बता दूं कि जो भी सिम आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जो आपके bank account से लिंक्ड होगी तो उस पर जो है इनकमिंग एंड आउटगोइंग कॉल्स जो है वो यहाँ पे एक्टिव होनी चाहिए, अदरवाइज आपको यहाँ पे एरर देखने को मिल जाएगा। सो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे सिम को सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं allow GPay to send and view SMS messages, यानी कि आपके मोबाइल नंबर पे जो है एक एसएमएस जाएगा तो आपको यहाँ पे इसे अलो कर देना है। Then उसके बाद जो है गूगल पे यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेगा और यहाँ पे आपके बैंक को फाइंड करेगा। Then उसके बाद जो है आपके सामने आपका बैंक जो है वो आ जाएगा और यहाँ पे आपके बैंक के जो लास्ट फोर डिजिट्स हैं वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको कंफर्म कर लेना है अपने अकाउंट को, जो भी आपका bank account होगा। Then उसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा एंटर कार्ड डिटेल्स, यानी कि जो भी आपने bank account को सेलेक्ट किया होगा उसकी आपको यहाँ पे कार्ड डिटेल्स एंटर करनी होगी। अगर आप फर्स्ट टाइम अपना गूगल पे का अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं और यहाँ पे आपने फर्स्ट टाइम अपनी यूपीआई पिन आईडी जनरेट करनी है तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी कार्ड डिटेल्स एंटर करनी होगी।
सिंपल आपको अपने एटीएम कार्ड के जो लास्ट के सिक्स डिजिट्स हैं वो यहाँ पे आपको एंटर कर देने हैं, जैसा कि हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं। Then उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक्सपायरी डेट एंटर कर देनी है जो कि वैलिड अप टू रहती है, तो वो आपको यहाँ पे सिंपल एंटर कर देनी है और यहाँ पे जो है आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा सिक्स डिजिट का, तो सिंपल जो है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वेरी हो जाता है या फिर जो है आपको मैनुअली यहाँ पे एंटर करना होगा कोड, तो हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे यूपीआई पिन को क्रिएट करना है जो कि सिक्स डिजिट या फिर फोर डिजिट का होता है। तो सिंपल जो है आपको यहाँ पे अपना यूपीआई पिन क्रिएट कर लेना है, जिसे कि आपको यहाँ पे फ्यूचर में भी याद रखना है, ताकि जब भी आप गूगल पे एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो आपको इस पिन को एंटर करना होगा। तो हम यहाँ पे अपना यूपीआई पिन क्रिएट कर लेते हैं। Then उसके बाद टिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे फिर से आपको यहाँ पे एंटर करना है कंफर्म करने के लिए और टिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो गूगल पे जो है वो आपकी यूपीआई पिन को क्रिएट कर देगा और और यहाँ पे जो आपका bank account है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। आपको इस तरीके का पेज देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको पेमेंट मेथड डिटेल्स में आपका bank account देखने के साथ ही आपको यहाँ पे मैनेज यूपीआई आईडी भी देखने को मिल जाएगी, जो कि आपकी यूपीआई आईडी होगी, जिससे कि वो आपके bank account में पैसे ट्रांसफ़र कर देगा। तो इस तरीके से आप गूगल पे का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और bank account अपना ऐड कर सकते हैं। तो उसी के साथ आपको यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पे पेमेंट करना चाहते हैं तो न्यू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं। बिल पेमेंट में आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, mobile recharge, electricity, DTH, cable TV, Google Pay, gas cylinder और भी यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। उसी के साथ अगर आप यहाँ पे बैंक ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, सिंपल बैंक ट्रांसफ़र के ऑप्शन पे क्लिक करके आप जिसे भी पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनका account number, IFSC code and उनका नेम एंटर करने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके उन्हें सिंपल पेमेंट कर सकते हैं। और उसी के साथ अगर आप यहाँ पे यूपीआई आईडी या फिर क्यूआर कोड के द्वारा स्कैन करके किसी को पेमेंट करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और उसी के साथ अगर आप अपने एक बैंक से दूसरे बैंक के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपना सेकंड bank account भी यहाँ पे ऐड करने के बाद सेल्फ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और गूगल पे में अगर आपको अपने bank account का बैलेंस चेक करना हो तो नीचे आपको आना है और नीचे आपको व्यू अकाउंट बैलेंस का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना यूपीआई पिन एंटर करना है जो भी आपने क्रिएट किया होगा। Then उसके बाद आप यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने bank account का बैलेंस चेक कर सकते हैं। सो गाइस, इस तरीके से आप गूगल पे पे अपना अकाउंट बना सकते हैं और काफ़ी सेफ एंड सिक्योर है। आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं, किसी को भी अगर अपना मोबाइल रिचार्ज करना है वो कर सकते हैं। सो गाइज I hope कि आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल में समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई आपका क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर उस पर वीडियो बनाना ज़रूरी होगा तो हम उस कमेंट के ऊपर वीडियो भी ज़रूर से बना देंगे। सो उसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपना पेटीएम का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप पेटीएम को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप पेटीएम पे भी अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए इस वीडियो पे हंड्रेड लाइक्स को कंप्लीट कर दो और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.